गुड मॉर्निंग एवरीवन हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आज environment एंड ecology और पूरा कंप्लीट सिलेबस करेंगे environment ecology का, जो कि upsc में बहुत महत्वपूर्ण है। और हमने क्लास ले रखा है unacademy का, और unacademy के नोट्स से ही हम आप लोग को कंप्लीट करवाएँगे environment एंड ecology. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब इसमें। ठीक है, तो जैसा कि पारिस्थितिकी तंत्र या पारिस्थितिकी, ये दोनों में से पारिस्थितिकी तंत्र या पारिस्थितिकी, ये दोनों एक ही का नाम है। ecology कहते किसको हैं? अपने चारों तरफ उपस्थित घटकों का अध्ययन उपस्थित घटक कहलाता है पारिस्थितिकी, और इस जगह को इकोसिस्टम कहते हैं। चलिए, तो सबसे पहले ecology क्या है? अपने चारों तरफ उपस्थित घटकों का अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है। और इसी जगह को इकोसिस्टम कहते हैं। यानी हमारे अपने चारों तरफ जो भी उपस्थित घटक है उसको क्या बोलेंगे? पारिस्थितिकी बोलेंगे। और उस जगह को, जिस जगह पे ये सब उपलब्ध है, उस जगह को इकोसिस्टम बोलेंगे। <clears throat> अब पारिस्थितिकी तंत्र घटक क्या होते हैं?
पारिस्थितिकी तंत्र के निम्न घटक हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, abiotic और बायोटिक। ठीक है, बायोटिक में क्या आ जाएगा? लिविंग थिंग्स, और इसमें क्या आ जाएगा? नॉन लिविंग थिंग्स। ठीक है, अब सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं कि बायोटिक में क्या क्या आएगा। तो बायोटिक में इसी में पहला आ जाएगा आपका प्रोड्यूसर, उत्पादक, दूसरा आ जाएगा कंपोजर, उपभोक्ता, तीसरा हो जाएगा डीकम्पोजर, डीकम्पोजर इसको हिंदी में बोलेंगे अपघटनकर्ता, अपघटनकर्ता। ठीक है, अब क्या होता है abiotic, abiotic में क्या क्या आ जाएगा? तो abiotic में आपका आ जाएगा temperature, humidity, humidity, rainfall, sunlight, soil, latitude, longitude, longitude and latitude, altitude, ocean current, ये भी लिख दें, ocean current, ocean current, altitude. तो ये सब abiotic के फैक्टर हैं। ठीक है, एक बार इसको हम लोग फिर से रिवीजन कर लेते हैं। ecology क्या है? अपने चारों तरफ उपस्थित घटक, अपने चारों तरफ उपस्थित घटक का अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है। इसी जगह को इकोसिस्टम कहते हैं।
यानी जो भी आपके, आप जहाँ रह रहे हैं, ठीक है, वहाँ जो भी घटक आपको मिल रहा है उसको पारिस्थितिकी बोलेंगे और उसी जगह को इकोसिस्टम बोलेंगे, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक होते हैं, abiotic, biotic. फिर से abiotic, biotic. यदि आप लोग इंग्लिश पढ़े होंगे तो ए मीन्स क्या होता है? नन, नहीं का सेंस लिया जाता है, यानी ए मतलब नॉन लिविंग थिंग्स, बी मतलब लिविंग थिंग्स। Biotic में क्या आ जाएगा? प्रोड्यूसर, कंपोजर, डीकम्पोजर, ठीक है। और abiotic में क्या आ जाएगा? टेम्परेचर, नॉन लिविंग थिंग्स है ना, तो टेम्परेचर क्या है? लिविंग थिंग्स है या नॉन लिविंग थिंग्स? यानी नॉन लिविंग थिंग्स। तो temperature, humidity, rainfall, sunlight, soil, latitude, longitude, ocean current, altitude, तो ये सब abiotic के फैक्टर हैं, ठीक है। अब अगला पार्ट में हम लोग देखेंगे abiotic के फैक्टर हैं, तो abiotic का टेम्परेचर किस तरह से काम करेगा, ह्यूमिडिटी किस तरह से काम करेगा, सनलाइट किस तरह से काम करेगा, रेनफॉल किस तरह से काम करेगा, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, ओशियन करंट किस तरह से काम करेगा।